हाय फ्रेंड्स, जिस तरह से फेस्टिवल सीजन शुरू होते ही और हम लोग इस चीज की खोज में लग जाते हैं कि भाई सबसे ज्यादा डिस्काउंट कौन सी चीज पे मिल रहा है और इस सीजन में हमें कौन सी चीज कब खरीदनी है, चाहे वो फ्रिज हो, एसी हो, वॉशिंग मशीन हो या इलेक्ट्रॉनिक्स हो, लैपटॉप हो, कुछ भी हो। तो हम अमेज़न को देखेंगे, हम फ्लिपकार्ट को देखेंगे, सब जगह देखते हैं। उसी तरह से दोस्तों शेयर मार्केट में क्या हो रहा है ना, शेयर मार्केट में आजकल यही होड़ मची हुई है फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यानी FIIs में। और FIIs बहुत तेजी से कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे अच्छे स्टॉक्स को ढूंढ के अपनी शेयर होल्डिंग उसमें बढ़ा लें। और आज की इस वीडियो में दोस्तों इस लहर का फायदा उठा करके आप इन्वेस्टर के तौर पे किस तरह से फायदा लेके ग्रो कर सकते हैं, ये हम डिस्कस करने वाले हैं। और तीन ऐसे स्टॉक्स को, कितने, एक नहीं, दो नहीं, तीन ऐसे स्टॉक्स को डिस्कस करेंगे जहां FIIs चुपचाप अपनी शेयर होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं क्योंकि उन्होंने कंपनी के अंदर कितना दम है इसको देख लिया है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। Sagarnomics पे स्वागत है आपका, मैं आपका दोस्त Sagar Sharma. Let's begin Sagarnomics. So दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एनालिसिस शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाते हैं, और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी अभी से ऑन कर दीजिए क्योंकि ऐसी रिसर्च बेस्ड वीडियोज आपको इस चैनल पर मिलती रहती है। सो दोस्तों अब शुरू करते हैं हम लोग उन कंपनीज के बारे में डिस्कस करना जिनके अंदर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स अपना स्टेक होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। लेकिन उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको जरूर शेयर करना चाहूंगा यहां पर, आ, तो वो ये दोस्तों कि देखिए हमारे जो संस्कृत के जो वैदिक साहित्य के जो ग्रंथ है उनमें ना बहुत जबरदस्त लाइफ नॉलेज छुपी हुई है। और आज हम भगवत गीता के एक श्लोक के बारे में बात करेंगे जो स्टॉक मार्केट के लिए आपके लिए बहुत गेम चेंजर साबित हो सकता है। दोस्तों चैप्टर नंबर 2 श्रीमद् भगवत गीता श्लोक नंबर 70 कहता है, आपूर्य मानम अचल प्रतिष्ठम समुद्र मापय प्रविशंति यद्वत तद्वत कामान यम प्रविशंति सर्वे सशांति मापनो तीन काम कामी। That simply means that जिस तरह से समुद्र की नदियां, समुद्र में नदियां गिरती रहती है और उनके लगातार गिरने के बावजूद भी समुद्र बिल्कुल शांत रहता है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। उसी तरह से जो स्टॉक मार्केट में समझदार इन्वेस्टर होता है ये बाजार में मचने वाले शोर से बिल्कुल शांत रहता है। ये जो चिल्ला चिल्ला के टीवी पर लोग चिल्लाते हैं उन सब से और नॉइज से बच के वो अपनी इंटेलिजेंस से सही डिसीजन ले लेता है। सो दोस्तों हमेशा याद रखिएगा जो भगवत गीता की जो सीख है ये एक इन्वेस्टर के तौर पे लाइफ में बहुत काम आ सकती है आपके। अब शुरू करते हैं हमारे पहले स्टॉक के बारे में और एनालिसिस करते हैं। तो देखिए सबसे पहला जो स्टॉक है आपके स्क्रीन पर दोस्तों वो है वेदांता लिमिटेड। अब टेक्निकल चार्ट अगर आप यहां पे ध्यान से देखेंगे तो वेदांता लिमिटेड में मूविंग एवरेजेस ने क्रॉसओवर दिया है और साथ में यहां पर ये देखिए, यहां मूविंग एवरेज ने क्रॉसओवर देने के बाद में एक लंबी रैली हुई है और उसके बाद में कंसोलिडेशन का फेज चल रहा है। अब यहां इसके बारे में, अब इसके बारे में हम बात करते हैं फंडामेंटल्स की पहले। तो देखिए, सबसे पहले तो बात यह है कि इसके ऊपर ना हमने एक पूरा डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। हालांकि मैं आपको बताऊं, वेदांता को एज अ दो हिस्सों में बांट सकते हैं, एक है कंपनी एज अ बिजनेस और दूसरा है मैनेजमेंट। ठीक है, सो एक चीज हमेशा ध्यान रखिए, when a company when a company, great company is run by the great management, then it becomes a great business house. But when a great company or business is run by a pathetic management, then only the reputation of the management survives. That means कि अच्छे से अच्छे बिजनेस को खराब करने में मैनेजमेंट का बड़ा रोल रहता है और वेदांता बिल्कुल यही कर रहे हैं। अनिल अग्रवाल जी और उनकी जो पूरी टीम है दोस्तों, ये वो लोग हैं जिन्होंने 13.875% रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन लिया। इनकी जो मेन कंपनी है वेदांता रिसोर्स लिमिटेड, जो लंदन में लिस्टेड है, लंदन में जो कंपनी है उस कंपनी ने 13.875% पे लोन लिया और लोन बिजनेस की ग्रोथ के लिए यूज नहीं किया, बल्कि कहां यूज किया है, उसको इन्होंने डिविडेंड देने के तौर पे यूज किया है इन्वेस्टर्स को, ताकि इन्वेस्टर्स को लगे कि कंपनी तो बहुत प्रॉफिट कमा रही है, जबकि एक्चुअली कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी से ज्यादा डेट की बर्डन के कारण कंपनी प्रॉब्लम में है। और डेट पर डेट, कर्जे पर कर्जा, उसको चुकाने के लिए और कर्जा, और अभी भी रिस्ट्रक्चरिंग चल रही है इसकी। कुल मिलाकर के कंपनी में कोई बुराई नहीं है, कंपनी जिंक में लीडर है, एल्यूमिनियम में लीडर है, आयरन ओर में लीडर है, मार्केट में वर्ल्ड वाइड जबरदस्त इसकी पोजीशन है, प्रोडक्ट अच्छे हैं, कंपनी ओवरऑल टॉप पर है, लेकिन मैनेजमेंट ने इसको बर्बाद किया। पर कहते हैं ना कि हमेशा राजनीति हो चाहे स्टॉक मार्केट हो, कभी भी दोस्त सारे हमेशा दोस्त नहीं होते, दुश्मन सारे हमेशा दुश्मन नहीं होते। इसी तरह से एक महान स्टॉक भी एक बहुत हाई प्राइस पर बहुत खराब हो सकता है और एक बिल्कुल खराब स्टॉक भी एक बिल्कुल लो प्राइस पर एक अच्छा स्टॉक हो सकता है। और यही चीज ध्यान रहती है FIIs की रिसर्च में। तो जब FIIs अपनी रिसर्च कर रहे होंगे तो उन्होंने देखा होगा कि इस कंपनी में चाहे कुछ भी हो, कंपनी के प्रोडक्ट्स और उसके बिजनेस में बुराई नहीं है, मैनेजमेंट में बुराई है, और इसलिए धीरे-धीरे उन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग इसमें बढ़ानी शुरू कर दी है। देखिए स्क्रीन पर आप देख पाएंगे यहां पर कि ये साढ़े चार सौ रुपए की स्टॉक प्राइस पर चल रही है और ये बुरी तरह गिरने के बाद में अब ये स्टॉक प्राइस बढ़नी शुरू हुई है इसकी। 28 का पी है, एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, मतलब बहुत बड़ी कंपनी है। डीमर्जर की भी अनाउंसमेंट इसकी हो चुकी है। अगर आप देखें तो प्रॉफिट वेरिएशन देखें तो 11% निगेटिव, यानी कि प्रॉफिट तो है ही नहीं, लॉसेज है। और डिविडेंड पे आउट देखिए 259%।
यानी कि कंपनी अगर सौ रुपए कमाती है तो दो सौ उनसठ रुपए डिविडेंड दे रही है। अरे यार एक बात बताओ, आप अगर सौ रुपए की सैलरी आती है आपके घर में तो क्या आप किसी को ढाई सौ रुपए या तीन सौ रुपए दोगे क्या ऐसे ही मौज मस्ती के लिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। और जब आपके हमारे से जो भोले वाले इन्वेस्टर है वो जब ये भूल जाते हैं ना पूछना कि क्या, क्यों और कैसे, तब भी प्रॉब्लम होती है। इसलिए हमेशा अपने आप को क्वेश्चन मार्क जरूर लगा के रखिए कि ऐसा क्यों जी, इन्होंने क्यों दिया इतना डिविडेंड। अब बात यह है कि जैसा मैंने बताया शुरू में कि इन्होंने लोन लेकर के डिविडेंड बांटा है और इसके लिए मैंने पूरा डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है इसके ऊपर बिजनेस पर, जो आपको मिल जाएगा यहां पर, यानी कि डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके देखिएगा उसको, बहुत अमेजिंग वीडियो है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, इसकी जो शेयर्स है वो हंड्रेड परसेंट प्लेस्ड है। बैंकों ने और जो, जो जिन्होंने इनको लोन दिया उन्होंने वहां पर शेयर को गिरवी रख करके इन्होंने लोन लिया है। ये भी देखिए इतना बुरा मैनेजमेंट का हाल है। नेक्स्ट, लेकिन इस सब के बीच में अगर बिजनेस इतना ही खराब है और इतनी ही प्रॉब्लम है तो भैया ये बताइए जरा कि ये जो हमारे अंकल सैम है ना, मतलब जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं, वो लोग सेवन परसेंट से अपनी शेयर होल्डिंग को ट्वेल्व पे क्यों ले गए? फाइव परसेंट से ज्यादा शेयर होल्डिंग बढ़ा दी, लगभग उतनी बढ़ा दी है इन्होंने। रीजन, रीजन यही है क्योंकि इनको ये पता है कि इस कंपनी में जो बुरा होना था वो हो चुका और अब यहां से जो होगा वो अच्छा ही होगा। साथ में क्योंकि कंपनी की रिस्ट्रक्चरिंग की भी बात चल रही है, डीमर्जर हो रहा है इसका अलग-अलग बिजनेसेस में, तो उससे ट्रांसपेरेंसी आएगी और उससे जो घालमेल घपलेबाजी करते थे ना मैनेजमेंट के लोग, उससे ये बच जाएगी कंपनी। सो इस वजह से FIIs ने इसको, अ, अ, इस पे अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ाई है और क्योंकि कंपनी बहुत अंडर वैल्यूड हो चुकी है तो एक अच्छी बाइंग पोजीशन में कंपनी FIIs की नजर में है। अब बात करते हैं दोस्तों, इसमें तो आप समझ ही गए, डिटेल्स में हम बहुत ज्यादा इसमें जा नहीं पाएंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। सेकंड स्टॉक के बारे में बात करते हैं और वो है दोस्तों आपका Aptus value housing finance limited. अब देखिए एक चीज मैं आपको बताऊं, कई बार क्या होता है ना दोस्तों कि आप लोग सिर्फ नंबर्स में खो जाते हैं, नंबर्स नंबर्स में खो जाते हैं कि आपने देखा होगा बहुत सारे एक्सेल शीट एक्सपर्ट्स हैं जो सिर्फ कुछ परसेंटेज डाल डाल करके और आपको कुछ भी बताते रहते हैं, फिगर्स वैल्यूएशन क्रिएट करते रहते हैं। दोस्तों हमेशा ध्यान रखिए, हमेशा ध्यान रखिए, वैल्यूएशन के दो पार्ट होते हैं या बिजनेस एनालिसिस के दो पार्ट होते हैं। पहला होता है क्वांटिटेटिव, दूसरा होता है क्वालिटेटिव, और दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट है। जब आप देखते हैं कि नंबर्स को तो हेराफेरी की जा सकती है, उसमें गलत सलत अकाउंटिंग की एंट्रीज करके एक अच्छी रोजी पिक्चर दिखाई जा सकती है, जैसा कि बीसीजी ने किया था। आ, क्या नाम था, ब्राइटकॉम ग्रुप जो है उसने आठ सौ, चार सौ करोड़ के लॉस को एक अकाउंटिंग एंट्री गलत दिखा के उसमें आठ सौ करोड़ की एंट्री दिखाई और चार सौ करोड़ के लॉस को उन्होंने चार सौ करोड़ के प्रॉफिट के तौर पे दिखा दिया। इन्वेस्टर्स ने तेजी से उसको परचेज करना शुरू किया। लेकिन अगर उन इन्वेस्टर्स ने मैनेजमेंट का ट्रैक रिकॉर्ड देखा होता कि कैसे उन्होंने जो राउंड फाइनेंसिंग की है वो की है, किस तरह से उन्होंने एक तरह से एक से दूसरी, दूसरी से तीसरी कंपनी में घुमा करके पैसे को और उसका फायदा उठाया है, मिसगाइड किया है रेगुलेटर को, तो वो लोग, लोग उसमें हाथ ही नहीं लगाते। अब इसीलिए यहां हमें देखना होगा कि जब भी मैं आपको वीडियो बनाता हूं तो आपके लिए मैं क्वालिटेटिव एनालिसिस भी जरूरी रखता हूं करना, और यह आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब यहां पर मैं आपको थोड़ा सा एक बैकग्राउंड बताता हूं, इसके बाद हम नंबर्स के बारे में बात करेंगे। बैकग्राउंड ये है दोस्तों कि कुछ टाइम पहले एक कंपनी थी जिसका नाम था DHFL, Dewan housing finance limited. उस बहुत बड़ी कंपनी थी और उसको टीवी पर ऐड करते थे शाहरुख खान, वो ब्रांड एम्बेसडर सुपरस्टार थे उसके। लेकिन वो कंपनी पूरी तरह से बर्बाद हो गई क्योंकि उसके जो ऑनर्स थे वधावन फैमिली के लोग, उन्होंने कंपनी में घपलेबाजी करी, इधर उधर घोटाला किया और उनको जेल तक जाना पड़ा। नतीजा ये हुआ कि कंपनी बर्बाद हो गई और टोटली शेयर मार्केट से डिलिस्ट हुई। पीरामल ग्रुप ने उसको खरीदा। बहुत से लोगों के शेयर्स उसमें फंसे होंगे, हो सकता है आप में से भी कईयों के फंसे हो। लेकिन कहने का मतलब है कि जब डीएचएफएल मार्केट से आउट हुई तो जो सेमी अर्बन और जो रूरल मार्केट था, यानी गांव का जो मार्केट था जिसमें कि लोन देने के लिए डीएचएफएल बहुत बड़ी कंपनी थी, उसके हटते ही वहां एक खाली जगह पैदा हो गई और जिसको भरने के लिए एप्टस जैसी कंपनी को एक बहुत अच्छा मार्केट अपॉर्चुनिटी मिली हुई है। तो यहां पर अब आप बैकग्राउंड समझ गए कि अपॉर्चुनिटी है इनके पास में। दूसरा, इनकी टारगेटिंग भी वही है। देखिए ये किसको लोन देते हैं, ये लोन देते हैं हाउसिंग लोन किसको, self employed low and middle income families primarily from semi urban and rural areas. ठीक है, तो ये बिल्कुल सही टारगेटेड है अपनी उस जगह को, उस मार्केट को कैप्चर करने के लिए। फिलहाल 339 की प्राइस है इसकी और एक ही दिन में साढ़े चार से ऊपर परसेंट से बढ़ा हुआ स्टॉक है। 16,000 की मार्केट कैप है और दो रुपए की फेस वैल्यू है। प्रॉफिट देखिए, सेल्स बढ़ी है 33%, लेकिन प्रॉफिट ग्रो हुआ है 40% के हिसाब से। कंपनी मेहनत कर रही है, प्रॉफिट कमा रही है और डिविडेंड दे रही है 16% के आसपास में, which is a healthy sign. अगर आप देखेंगे इसमें पित्रोस की स्कोर नंबर जरूर थोड़ा लो हो सकता है क्योंकि फाइनेंस कंपनी है तो ऑब्वियसली इस, इसके अंदर और सारे फैक्टर्स भी कंसिडर करने होते हैं। बट मैं जो पॉइंट आपके लिए लेके आ रहा हूं वो यहां लेके आ रहा हूं कि इसमें देखिए कि यहां जो शेयर होल्डिंग है ना वो किसने बढ़ाई है। ये देखिए FIIs 10% से खरीदना शुरू हुए सितंबर 2021 में। ये गेम खेलते हैं चुपचाप, तीन साल पहले खरीदना शुरू किया, थोड़ा थोड़ा खरीदा, ज्यादा खरीदेंगे शक हो जाएगा दुनिया को, थोड़ा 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 खरीदते खरीदते अब कितना आ गया 22%, यानी इस कंपनी का 22% मार्केट कैप का मतलब 16,000 की मार्केट कैप, तो लगभग लगभग आप मान करके चलिए तीन चार हजार करोड़ की जो का जो माल है इसका वो खरीद रखा है FIIs ने, उनके पास होल्डिंग है, जबकि हमारे देश के जो DIIs है भोले वाले उन्होंने इसको बेचा, लेकिन अब इन्होंने बढ़ाना शुरू कर दिया है। अब ये भी परचेज कर रहे हैं, दोनों ही पार्टी परचेज कर रहे हैं। कौन बेच रहा है जी? बेच रहे हैं भोले वाले शेयर होल्डर्स। तो सोचते हैं चलो प्राइस बढ़ गई बेच दो, दो परसेंट पांच परसेंट कमा लिया बेच दो। उनको यही पता नहीं है कि इसमें पचास परसेंट कमाया जा सकता है, वो पांच परसेंट कमा के बेच रहे हैं। आपके जो स्विंग ट्रेडर्स होते हैं ना, बहुत सारे लोग आप में से हम में से होंगे, उनका भी यही हाल है। वो सोचते हैं स्विंग कर लो, पांच परसेंट कमा लो, निकल जाओ। अरे भैया, जहां पोटेंशियल हंड्रेड परसेंट, सेवेंटी परसेंट या उससे ज्यादा का होता है, वहां आप सस्ते में जा रहे हो, you are living a lot on table. चलिए ठीक है, नेक्स्ट तो इसके बारे में ये सब हो गया, लेकिन अब आपको एक छोटी सी राज की बात और बता दूं मैं इसके अंदर, वो ये है कि आपने अगर देखा हो तो इसका यहां पर कि एक रेंज के अंदर शेयर चल रहा है इसका, इसमें ना कोई ग्रोथ है ना कुछ और है, और बिल्कुल एक मिडिल एज के अंदर ये चलता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन रिसेंटली इसने एक ब्रेकआउट दिया है शॉर्ट टर्म में, और ये एक तरीके का इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर देख सकते हो आप, जो अभी अभी बनना मतलब अभी अभी कंप्लीट हुआ है। तो इससे पता पड़ता है कि कंपनी का जो प्राइस है वो तेजी से बढ़ने के लिए, मतलब बुलिश रेंज में आने के लिए तैयार है। यहां पर इंपॉर्टेंट ये है कि अगर ये 380 का लेवल तोड़ करके ऊपर निकलता है तो दोस्तों फिर यहां से ये एक कंटिन्यूअस बुल रन में चलने की इसकी शुरुआत हो सकती है। अभी हम बात करते हैं इसके अंदर तीसरे स्टॉक की। तीसरे स्टॉक के बारे में बात करते हैं और वो है दोस्तों आपका IIFL सिक्योरिटीज। किसका है जी? ये है आ, क्या नाम है, निर्मल जैन साहब जो IIM Ahmedabad pass out है, उन्होंने आ, कुछ टाइम पहले ये एक IIFL India Infoline Finance Limited ये कंपनी शुरू की थी, और ये स्टार्ट हुई थी एज अ ब्रोकर, और बाद में ये लोग बहुत सारी चीजों में आ गए, यानी कि ये फाइनेंस में आ गए, मर्चेंट बैंकिंग में आ गए, इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में आ गए, और हाउसिंग फाइनेंस में आ गए, और काफी सारी चीजों में, वेल्थ मैनेजमेंट वगैरह में सब में आ गए। तो कुल मिलाकर के एक बड़ी अच्छी कंपनी है। अब बात यह है कि इस कंपनी के अंदर ऐसा क्या खास बात है, तो देखिए पहली चीज ये, आपने अगर ध्यान दिया हो पिछले कुछ टाइम में करीब एक करोड़ नए डीमैट अकाउंट्स खुले हैं, जो कि CDSL, NSDL की रिपोर्ट के हिसाब से, कैम्प्स की रिपोर्ट के हिसाब से ये चीज निकल करके आई है। और साथ में अब जब ये खोले हैं डीमैट अकाउंट्स, तो जाहिर सी बात है जिस कंपनी में सबसे ज्यादा लोगों की ब्रांड बिल्डिंग या विश्वास होगा वहीं पर उसका सबसे ज्यादा अकाउंट्स खोले जाएंगे और उसी को सबसे ज्यादा फायदा मिलेगा। IIFL एक रेपुटेड ब्रांड नेम है और काफी समय से इस फील्ड में है, तो एक अच्छी चीज इसके अंदर ये है। सेकंड चीज, कंपनी का अगर आप देखो P फिफ्टीन है, जबकि इंडस्ट्री का पी भी पी भी फिफ्टीन पॉइंट सेवन है। ये एग्जैक्टली फेयरली वैल्यूड है। तीन सौ पंद्रह रुपए की कंपनी है, प्राइस भी ऐसी नहीं है कि कोई बहुत ज्यादा महंगी हो। और साथ में आप देखोगे F I I, D I I, प्रॉफिट मार्जिन को एक बार देख लीजिए, यहां पर इन्होंने क्या किया है, ये है इनमें जबरदस्त काम कि प्रॉफिट मार्जिन कंटिन्यूअसली इंप्रूव कर रही है कंपनी, यानी जो पहले कभी 30 के आसपास में होता था वो 40 50 के बीच में चल रहा है प्रॉफिट मार्जिन। इसी का असर है दोस्तों, और वो ये है कि इसकी शेयर होल्डिंग जो है FIIs ने 13% से बढ़ा करके वापस 17% कर ली है। DIIs ने भी अपनी शेयर होल्डिंग लगभग उतनी ही रखी है, जबकि रिटेल इन्वेस्टर्स थोड़ा सा 2-5% देख करके सेल करके निकल गए। सो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि इसमें किस तरीके का आउटलुक है। अब जरा एक बार इसके नजर डाल लेते हैं टेक्निकल्स पे। सो टेक्निकल चार्ट पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि ये मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर इसने दिया, गोल्डन क्रॉसओवर जुलाई 2023 में। उसके बाद ये स्लो एंड स्टडी रेस पे चल रही थी, लगातार हाई हाईज बना रही थी, लेकिन उसके बाद में एक मौका आया 13 अगस्त 2024, यानी अभी लगभग 15-20 दिन पहले ही। उसके बाद कंपनी ने रनअप शो किया है और वो रनअप बहुत तेज है, यानी ये कंपनी पहुंच गई है कितने से, 187 से 350 के आसपास में। तो आगे क्या, आगे यह है दोस्तों कि इसी वॉल्यूम से अगर ये बढ़ती है तो इसका मतलब यह है कि नेक्स्ट जो आप इसको देख सकते हैं टारगेट वो हो सकता है करीब 475 के आसपास। और नीचे अगर आप देख सकते हैं बाइंग ऑन डिप्स की अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है इसके अंदर 250 के लेवल के आसपास। सो दोस्तों ये ओवरऑल तीनों शेयर्स का एक एनालिसिस छोटा सा मैंने रखने की कोशिश की है, तो जरूर आपको कुछ सीखने को मिला होगा। कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, वीडियो लाइक किया, शेयर किया, कर दिया ना, नहीं किया तो भी करिए, और दोस्तों सारे दोस्तों के साथ में शेयर करिए। आपने इतना टाइम दिया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एक Disclaimer है कि ये वीडियो हम लोग सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाते हैं, इसमें कोई बाइंग और सेलिंग की रिकमेंडेशन हमारी तरफ से नहीं है। आप अच्छा एनालिसिस करके खुद डिसाइड कीजिएगा। और अगले वीडियो में मिलते हैं दोस्तों जल्दी ही, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। जय हिंद।